इंदौर के भंवरकुआं इलाके में SC-ST के छात्रों ने हूटर बजाने, झूठे मुकदमे और बुलेट से हुड़दंग करने वाले छात्र नेताओं के खिलाफ मौन रैली निकाली और पुलिस कमिश्नर कार्यालय ज्ञापन देने पहुंचे। छात्रों का आरोप है कि उन्हें आए दिन परेशान किया जा रहा है, जाति सूचक शब्दों का प्रयोग कर मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जाता है। देखिए ये खास रिपोर्ट। इंदौर के भंवरकुआं इलाके स्थित लॉ कॉलेज के परिसर में बने SC-ST छात्रावास की छात्र आज हाथों में तख्तियां लेकर मौन होकर निकले। तख्तियों पर कुछ स्लोगन लिखे हैं। हूटर पॉलिटिक्स बंद करो, आदिवासी छात्रों पर अत्याचार बंद करो, छात्र नेता दादागिरी बंद करो, छात्रावास में बाहरी छात्रों का प्रवेश बंद करो। ये रैली लॉ कॉलेज से पुलिस कमिश्नर कार्यालय पहुंची।
हाँ, तो उनको रोक लेना है ना।
छात्रों का आरोप है कि छात्र नेता हूटरबाजी करके परेशान करते हैं, छात्रावास में दादागिरी करते हैं, आदिवासी छात्रों को डराया धमकाया जाता है, जाति सूचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जिससे वह मानसिक रूप से परेशान है। आने वाले समय में उनकी परीक्षा है और पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं।
हमारे हॉस्टल परिसर में आए दिन दहाड़े कुछ छात्र संगठन द्वारा हूटर बजाकर हमको परेशान किया जा रहा है। यह हमसे बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि हमारी अभी मुख्य परीक्षा की एग्ज़ाम भी चल रही है, जिससे छात्र हमारे कैंपस परिसर में डिस्टर्ब हो रहे हैं। साथ ही जो लॉ कॉलेज है उसमें पीएससी का एग्ज़ाम सेंटर भी बना गया है, जिससे वहाँ पर हुड़दंगी और हूटर बजाया गया, जिससे छात्रों को परेशानी हुई है। आज हम सभी ने मिलकर ये सोचा है कि क्यों ना हम इस समस्या के समाधान के लिए आयुक्त महोदय को एक ज्ञापन दें और इस समस्या का निराकरण समाधान करने के लिए एक ज्ञापन सौंपे।
सर, हम लोग इसलिए जा रहे हैं कि पहले भी हमने वर्तमान में जो नवीन महाविद्यालय वहाँ पे के भी हमने प्राचार्य को अवगत कराया गया था कि आपके यहाँ पे जो छात्र विंग है उनके द्वारा हमारे छात्रावास कैंपस में फटाखे फोड़े जा रहे हैं, बुलेट के फटाखे फोड़े जा रहे हैं और हमको परेशान किया जा रहा है। तो हमने भी पहले उनको अवगत करवाया, साथ में भंवरकुआं थाने जो प्रभारी है उनको भी हमने अवगत कराया। लेकिन अभी पिछले दिनों की बात है, 21 तारीख की बात है, लगभग दिन के 3 बजे की बात है, फिर वापस से ये घटना हुई गई। तो लगातार ये उनकी घटनाएँ बढ़ती जा रही है। तो हमारा आज हम इसीलिए हम ये मौन रैली के माध्यम से हमने पट्टियाँ भी बांधी है कि हमारा सिर्फ उद्देश्य इतना है कि हम मौन रैली निकालें, शांत रूप से जाएं और हमारी बात हम वहाँ पे पुलिस आयुक्त महोदय जी को जाके हमारी बात बताएं कि जो भी ये लोग हैं, क्योंकि हम लोग ये छात्र नेता इनको सब।
सर, ये रैली निकालने का मुख्य उद्देश्य है, हम लोग जो है वो SC-ST छात्रावास में रहते। हमारे हॉस्टल छात्रावास के सामने निरंतर जो ABVP के जो छात्र नेता है वो लगातार हुड़दंगी करते हैं, अपनी गाड़ियों में साइलेंसर लगे हुए उनके बुलेट्स में लगातार फटाके फोड़ते हैं। हम लोग वहाँ लाइब्रेरी में बैठ के शांतिपूर्ण तरीके से पढ़ाई करते। न सिर्फ अभी लास्ट टाइम की 21 तारीख की घटना, उससे भी पहले हमेशा हमें डिस्टर्ब किया जाता है। हम कॉलेज में जाते तो वहाँ पे भी हमारे ऊपर दादागिरी करी जाती है, धमकाया जाता है। और ना सिर्फ हमें दादागिरी करके धमकाया जाता है बल्कि हमारे ऊपर जाति सूचक शब्दों का उपयोग भी किया जाता है। मैं बोलना नहीं चाहूँगा पर ऐसे चमार, ऐसे अनेकों ऐसे शब्दों का उपयोग किया जाता है और हमारे महापुरुष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भी अपशब्द कहे जाते हैं।
छात्रों का कहना है कि कई बार स्थानीय थाने में शिकायत की जा चुकी है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती है। इसलिए अब पुलिस कमिश्नर कार्यालय में ज्ञापन देने जा रहे हैं। कुल मिलाकर देखना होगा कि इन छात्रों की सुनवाई होती है या नहीं। Bureau report, MP news, Indore.